नमस्कार दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसा अनुभव किया है कि कभी-कभी अचानक से ही आपके जीवन में समस्याएं बढ़ती बढ़ती ही जा रही हैं? ऐसा भी हो सकता है अच्छा खासा काम चलता चलता अचानक बंद हो गया हो, या फिर आपकी नौकरी छूट जाती हो, या फिर प्रमोशन नहीं मिलती हो, या फिर ऐसा होता है कि आप खूब मेहनत करने के बाद भी आपके बॉस आपकी तरफ निगाह नहीं डाल रहे हो, फिर भी कोई नतीजा आपके पक्ष में नहीं आ रहा हो, आपकी सैलरी आपको हमेशा कम लगती हो, या फिर आपकी सैलरी में कभी भी बरकत नहीं आ रही हो। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि कुंडली में कोई ना कोई दोष है। दरअसल हमारी नौकरी और व्यापार में हमारे ग्रहों का बहुत बड़ा गहरा संबंध होता है। तो मैं आपकी वास्तु गुरु मान्या India News में आज आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रही हूं जिनको करने के बाद आपको आपकी नौकरी या फिर आपका Business काफी अच्छे से आगे बढ़ने लगेगा। तो आइए शुरू करते हैं। अगर बात करें नौकरी की तो सूर्य और बृहस्पति हमारे नौकरी पर बहुत प्रभाव डालते हैं। यह वही ग्रह है जो व्यक्ति के अंदर तेज पैदा करते हैं। इनकी मजबूत होने से ही कोई भी व्यक्ति कहीं पर भी चमकने लगता है। अगर आपके यही ग्रह कमजोर हैं तो चाहे आप कितनी भी मेहनत कर लें, आपको आपकी इच्छा अनुसार फल कभी नहीं मिलेगा। लेकिन आप घबराएं नहीं, कुछ छोटे-छोटे उपाय करने से आपकी यह ग्रह काफी हद तक सुधर सकते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि कौन से छोटे-छोटे उपाय करने से आपके यह ग्रह बेटर हो सकते हैं। दोस्तों, सूर्य अथॉरिटी की देवता है। सूर्य के मजबूत होने से आपको कोई अथॉरिटी या फिर कोई बड़ी नौकरी मिल सकती है। अगर यही सूर्य कमजोर हो जाए तो आप लोगों की निगाह में विलीन बन जाते हैं। आप लोगों के लिए ऐसे हो जाते हैं कि आप उनके सबसे बड़े दुश्मन हैं। अगर आपको सूर्य ठीक करना है तो आप 11 रविवार लक्ष्मी नारायण मंदिर में तांबे के लोटे में गेहूं भरकर और उस पर गुड़ रखकर सच्ची श्रद्धा के साथ रखकर उसी के ऊपर आप विश्वास दिखाएं, अपनी इंटेंट दें। यह उपाय करने से जिससे आपका सूर्य धीरे-धीरे पूरा ठीक हो जाएगा। इसके अलावा सूर्य को खुश करने के लिए आप मिठाई बांटें या फिर आप शिवलिंग पर दुग्ध अभिषेक कर सकते हैं। सूर्य का मंगल से बहुत ही बड़ा गहरा संबंध है, इसलिए आप एक कॉपर का सिक्का ले लें और उस एक तर, उसे एक तरफ से जो है लाल रंग से जो है पेंट कर लें और लाल कपड़ों पे लपेट दें। अब बैग में उसे रख लें, ऐसे भी आपका जो सूर्य है वह बेटर हो जाएगा और आपको पैसों में भी बरकत आएगी।
वहीं अगर आप एक बिजनेसमैन हैं तो बिजनेस वालों के लिए अपना बुध मजबूत रखने की जरूरत होती है और अपना बुध मजबूत रखने के लिए कुछ उपाय आप इजीली कर सकते हैं। सबसे पहले तो अगर आप आपकी दुकान पर कस्टमर अचानक से आना बंद हो गए हैं तो फिर आपका काम जो है उनको पसंद नहीं आ रहा है, तो मान लीजिए कि यह बुध कमजोर होने की ही निशानी है। अपने बुध को मजबूत करने के लिए आप एक कांसे की कटोरी में रात को मूंग की दाल भिगो लें और अगले दिन उसको पंछी, जो पंछी होते हैं या, यानी कि पक्षी होते हैं, उनको खिला दें। अपने बुध को मजबूत रखने के लिए आपको आपका शनि और शुक्र भी सही जो है सही रखना पड़ेगा। इसके लिए आप पीपल के पेड़ पर जल चढ़ा सकते हैं, वहां पर चींटियों को भी आप खाना डाल सकते हैं। चींटियों को आप बूरा और आटा डालें, इससे भी आपका शनि बेटर हो जाएगा। साथियों, कोशिश करें कि आप जहां भी रहें वह जगह को साफ सुथरा करके रखें। धीरे धीरे इन सभी छोटे छोटे उपायों से आपका व्यापार और नौकरी बेहतर होती चली जाएगी। मैं आपकी वास्तु गुरु मान्या कल फिर से एक उपाय के साथ आपके सामने आऊंगी। तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। नमस्कार।